हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हो आप सभी? मैं आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हमारी क्लास का आठवां दिन है। जैसे कि कल आपको पता है हमने चार्ट पेपर पे आपको कुर्ती की कटिंग करना बताया था और आज हम कपड़े पे सीखेंगे। देखिए, हम आपको पेपर पे पहले इसलिए बता रहे हैं क्योंकि डायरेक्ट आप कपड़ा खराब ना करें, क्योंकि जो लोग जिन पे थोड़ी बहुत आती है उनके लिए तो चलो ठीक है, लेकिन जिनको बिल्कुल भी नहीं आती वो लोग बहुत जुड़ रहे हैं हमसे। तो इसीलिए हम आपको सिखाना चाहते हैं, आपको भगाना नहीं चाहते। मतलब कि आपको डायरेक्ट कपड़े पे सिखा के हम आपका कपड़ा खराब नहीं करवाना चाहते। हमें उम्मीद है आपने कल प्रैक्टिस की होगी तो आपको अच्छा कॉन्फिडेंस आ गया होगा, ज़्यादा नहीं तो कम तो आया ही होगा, ताकि आप कपड़े पे कर सको कटिंग। कोई भी अपनी मम्मी की साड़ी ले लीजिए या मतलब कोई भी ऐसा सस्ता सा कपड़ा ले लीजिए, उस पर आप कटिंग करके देखें। पहली बार में थोड़ा बहुत गलत होगा, वीडियो देखिए और फिर से स्टार्ट कीजिए तो आप प्रॉपर कुर्ती बना के तैयार कर लेंगी। और आपको जैसे कि पता है डेली मेरी दो बजे वीडियो आती है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके नीचे मुझे ज़रूर बताएं और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि रोज़ नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए आज कपड़े पे कटिंग शुरू कर लेते हैं।
हाय फ्रेंड्स, आज सीखेंगे कपड़े पे कटिंग करना, जिसके लिए चौक चाहिए, इंच टेप चाहिए, सीजर चाहिए, स्केल चाहिए। स्केल नहीं है तो आप ऐसे भी कर सकती हैं। और सबसे पहले हमने ये दो मीटर कपड़ा लिया है कॉटन का, इसी के ऊपर आज कुर्ती की कटिंग करना दिखाएंगे आपको। सबसे पहले कपड़े को खोलेंगे और हम कपड़े को आपको रखना बताएंगे कि कपड़े को रखते किस तरीके से। पहले नाप देख लीजिए, तीरा है चौदह इंच, छाती है छत्तीस, कमर है सत्ताईस, हिप है छत्तीस, लंबाई है चालीस और गले की लंबाई साढ़े छः इंच और गले की चौड़ाई ढाई इंच। तो इस तरीके से नाप हो गया। बाजू को बताना भूल गए, बाजू का हम आपको भी बताएंगे। ये एक लंबाई है, ये चौड़ाई है। अभी क्या करेंगे, जितनी भी हमारी छाती है उस हिसाब से हमें कपड़े को फोल्ड करना होता है। तो देखिए, अगर हम यहाँ से इसे ऐसे करेंगे इस तरीके से लंबाई वाली साइड से, तो जो किनारी वाली साइड है वहाँ से मोड़ेंगे इसको। कई बार क्या होता है कि ये एकदम कपड़ा हमारा सीधा रहेगा, कुर्ती टेढ़ी क्यों होती है? अगर हम कपड़ा थोड़ा बहुत भी गलत रख देते हैं कट कटिंग करते टाइम तो वो भी उसकी वजह से टेढ़ी हो जाती है। तो इसके चार पार्ट हैं, देखिए ये खुले की साइड है और बंद की साइड आपकी साइड है। अब लंबाई देख लेते हैं कुर्ती की। जैसे कि देखिए इसकी जो टोटल लंबाई है वो है इसमें अड़तीस इंच, ठीक है। तो हम यहाँ पे छत्तीस इंच की कुर्ती को तैयार करेंगे, जितना एक्स्ट्रा है उसे हम फोल्ड के लिए रख लेंगे। और ये हमने अपनी ब्रेस्ट के अकॉर्डिंग कपड़ा ले लिया है जितना हमें चाहिए। अब यहाँ से हम तीरा ले लेते हैं। अब तीरा का बताते हैं, वैसे कल सिखाया था फिर भी हम आपको रिपीट करवाते हैं। जैसे आपका तीरा सोलह है तो आठ इंच लेना है, चौदह है तो सात इंच लेना है और बारह है तो छः इंच लेना है।
इससे ज़्यादा लेडीज़ का तीरा नहीं होता, तो आप इन्हीं चीज़ों का ध्यान रखें। तो सात इंच पे तीरा ले लेते हैं, ठीक है। और जो आर्म होल लेंगे वो हम सात इंच पे ही लेंगे। अगर हेल्दी हो तो साढ़े सात पे ले लीजिए, ज़्यादा हेल्दी हो तो आठ, उससे ज़्यादा ना लें। गले की चौड़ाई ढाई इंच पे लेंगे बंद वाली साइड से, और ढाई इंच पे ऐसे नीचे से भी एक निशान लगाएंगे चौड़ाई वाली साइड से, और इन दोनों निशानों को मिला देंगे इस तरीके से। देखिए हम मिला दिए। अब हम निकालेंगे अपनी छाती का चौथा हिस्सा। जैसे कि हमने बताया था छाती है हमारी छत्तीस, तो इसी मेजरमेंट से आप किसी भी साइज़ का बना सकती हो। देखिए छत्तीस है, छत्तीस को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा आता है नौ इंच। नौ में हम दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे तो हो गया हमारा ग्यारह इंच। अब हमने इस यहाँ से ग्यारह इंच लेना है, नौ पे हमारी फिटिंग होगी। अब यहाँ से हम आठ इंच नीचे कमर के लिए निशान लगाएंगे और तेरह इंच नीचे हिप के लिए निशान लगाएंगे। देखिए ये कुर्ती की हाइट के ऊपर होता है, अगर हाइट ज़्यादा है तो आप इस निशान को पंद्रह से लेके सोलह इंच तक लगा सकती हैं, लेकिन ये कुर्ती की हाइट छोटी है तो हम आपको तेरह इंच पे बता रहे हैं। और इन निशानों को सीधा कर लेंगे क्योंकि ये सारी चीज़ें कुर्ती की लंबाई के ऊपर डिपेंड करती है। अगर हम इस हिप वाली साइड को ज़्यादा नीचे लाएंगे तो फिर वो भिची सी लगेगी। अब यहाँ से हम जो डेढ़ इंच पे होगी हमारे बैक की गोलाई, इस तरीके से देखिए बस आपको ऐसे गोल कर देना है। और प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना। अब कर लेते हैं इसमें हम फिटिंग का। तो सत्ताईस कमर थी, तो मैं आपको एक बार नाप में भी दिखाती हूँ। देखिए सत्ताईस कमर थी हमारी। अब सत्ताईस को हम दो से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आएगा, चौदह इंच। तो हम ये देखिए सात को हमने दो से डिवाइड किया तो कितना, तो देखिए जब हम सत्ताईस का चौथा हिस्सा निकालते हैं तो सात से हमारा थोड़ा सा कम आता है, तो उसमें हमने दो इंच एक्स्ट्रा लेना है लूजिंग के लिए। तो हमने यहाँ से लिया है, ये कॉटन का कपड़ा है, तो हम हमने यहाँ से करीबन जो कपड़ा लिया है वो ढाई इंच ज़्यादा ले लिया है। हिप का और इसका सेम रहेगा, मतलब हिप छत्तीस है तो हमने यहाँ से भी अठारह इंच लिया है, सॉरी यहाँ से भी हमने ग्यारह इंच लिया है, हिप वाली साइड से भी और ऊपर वाली साइड से भी, छाती वाली साइड से भी। अब जो हम इसमें बॉटम रखेंगे वो हम ग्यारह इंच का ही रखेंगे। अब इन दोनों को हम मिलाएंगे। ये देखिए ये इसकी ड्राफ्टिंग है कुर्ती की। अब यहाँ से हम फ्रंट आर्म होल की गोलाई दे लेंगे एक इंच पे, यहाँ से ऐसे निशान लगा के और इसको इससे ऐसे मिला देना है। बस आपको बीच वाला पोर्शन ही कट करना है। आधा या एक इंच का तीरा आप इस तरीके से डाउन कर सकती हैं। देखिए अगर आप थोड़ी पतली हो तो आप इसे एक इंच का ही करें, क्योंकि जो हेल्दी लोग होते हैं उनका तो जल्दी से बैठ जाता है, पतले लोगों का तो ये गिरता ही रहता है, तो इसीलिए इसे आप एक इंच का डाउन करें। अब गोल गले की गोलाई दे ली है हमने।
अब क्या करेंगे कि जो बैक गला होगा उसको हम चार इंच का रखेंगे और चार इंच पे हम इसकी कटिंग करेंगे, क्योंकि बैक और फ्रंट को हम एक को बड़ा और एक को छोटा रखेंगे। और सेम जैसे नीचे गोलाई दी है एक इंच की, ऐसे ही ऊपर देनी है। एक बार हम आपको नाप के दिखाते हैं। देखिए चार इंच पे दी है हमने गोलाई। अब क्या करेंगे, अब तीरे वाली साइड से कटिंग करेंगे। तो जैसे कि आपको मतलब चालीस की कुर्ती कटिंग करनी है, तो जब आप चालीस का चौथा हिस्सा निकालोगी तो कितना आएगा, दस इंच। और दस में जब आप दो इंच लूजिंग लोगी, उसमें दो ले लीजिए, ढाई ले लीजिए, तो आपका कितना आएगा, साढ़े बारह ले लीजिए आप, ठीक है। ऐसे ही आपकी जितनी भी कमर है तो उसका भी आपको चौथा हिस्सा निकालना है, हिप है उसका भी चौथा हिस्सा निकालना है। तो इस मेजरमेंट से आप कितनी भी साइज़ से कितना भी कोई हेल्दी लेडीज़ हो उसका कटिंग कर सकती हैं। अब छोटे-छोटे यहाँ पे हिप वाली साइड पर और कमर वाली साइड पे कट लगाएंगे। अब इस कुर्ती को हम ओपन करके बैक पार्ट को अलग कर देंगे, फ्रंट को फिर से अच्छे से ओपन फोल्ड करेंगे, क्योंकि गले की और अपने फ्रंट आर्म होल की कटिंग करनी है हमें। और देखिए मैं आपको ये भी चीज़ बताऊंगी कि हम फ्रंट आर्म होल की कटिंग क्यों करते हैं। ये हम इसीलिए करते हैं कि कई बार क्या होता है कि जो हमारे बगल होते हैं अंडर आर्म्स, वहाँ पे हमारा कपड़ा इकट्ठा हो जाता है जब हम सिलते हैं बाजू वगैरह लगा के, तो इसको करेंगे तो हमारा एकदम बढ़िया कुर्ती बन के आएगी। तो गले की और आर्म होल की सेम कटिंग कर लेनी है हमें। तो यहाँ से इसको बराबर करके अब देखिए ये हमने कटिंग कर ली है पूरी। अभी क्या करेंगे, अभी इन निशानों को फिर से हम ऐसे मिलाएंगे। ये देखिए ये हमारा है नीचे फोल्ड करने वाला। अब ये इस हिप वाले निशान को भी मिलाएंगे और कमर वाले को भी और ये ऊपर वाले को भी। हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। अब कर लेते हैं इसकी फिटिंग का निशान। तो देखिए जैसे कि छत्तीस थी छाती, छत्तीस को हम दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आता है, देखिए जैसे छत्तीस, छत्तीस थी तो छत्तीस को दो से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आता है, अठारह इंच। तो हमें अठारह इंच पे फिटिंग करनी है ना, तो आपको ऐसे ही अपनी जैसे आपने चालीस ली है, बत्तीस ली है, उसको आपको ऐसे ही फिटिंग करते टाइम दो से डिवाइड करना है, कटिंग करते टाइम फोर से डिवाइड करना है। तो बहुत ही सिंपल सा मेजरमेंट है। अठारह पे हमने निशान लगाया, कमर थी सत्ताईस। अब सत्ताईस को भी हम दो से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आता है, हमारा आता है चौदह इंच। ये देखिए अब की बार सिर्फ दो फोल्ड में पकड़ना है इंच टेप को, कम कटिंग करते टाइम चार फोल्ड में पकड़ना है इंच टेप को चौदह इंच पर। मैं ये भी बताऊंगी कि कुर्ती आपकी ऐसे क्यों मतलब बोलते हैं टेढ़ी हो जाती है, हिप का और हमारा जो छाती का है वो बराबर रहेगा, यानी कि ब्रेस्ट का, क्योंकि छत्तीस है हमारी जो हिप है तो उसको भी हम टू से डिवाइड करेंगे तो उसका भी हमारा अठारह आ रहा है। ये देखिए आप ऐसे किसी भी, फिर से मैं आपको बताती हूँ, कटिंग करते टाइम फोर से डिवाइड करना है और फिटिंग करते टाइम दो से डिवाइड करना है। तो यहाँ पे भी हम 18 इंच पे निशान लगा देंगे। मुझे उम्मीद है कि मैं मेहनत कर रही हूँ सिखा आपको इतना समझाने की, तो आप समझ रहे होंगे। तो यहाँ से ऐसे इसको मिलाएंगे, यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगेगी और आप देख सकती हैं मार्जिन भी हमने खूब लिया है, इतना ही मार्जिन आपको लेना है। और साथ ही साथ लाइक भी करते जाइएगा, लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल भी मत करना। आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करती हूँ, इतना टाइम निकालती हूँ, तो प्लीज़। तो देखिए अब नाप लेते हैं, दो इंच इधर से है, दो इंच इधर से है, मतलब आपका जो ये फिटिंग जो हमने की है दो इंच इधर से है, तो दो इंच ही प्रॉपर आपका बराबर होना चाहिए दोनों साइड से। अगर कहीं से आपने ज़्यादा फिटिंग कर दी, कहीं से आपने कम फिटिंग कर दी, तो उसका क्या होगा कि कुर्ती आपकी टेढ़ी हो जाएगी। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको हर कोई नहीं बताएगा, हम बता रहे हैं, तो सीखने का आपका फ़र्ज़ है। तो अभी हम इस यहाँ पे बॉट जो बैक में होगा वहाँ पे भी इसे मोड़ के निशान लगा देते हैं। अभी बाजू का देख लेते हैं। बाजू की लंबाई 16 इंच तैयार है, फिटिंग 6 इंच पे होगी उसकी, जिसमें हम 2 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो ये बचा हुआ फैब्रिक है, इसको हम चार तह में बिछाएंगे। जैसे कुर्ती के लिए भी हमने चार तह में ही कपड़ा बिछाया था। हमारी कुछ फ्रेंड बोल रही थी कि हमें कुर्ती की बाजू की कटिंग करने में बहुत दिक्कत आती है, तो आप देखिए हम कैसे करते हैं। जैसे कि हमारी जो बाजू है वो पंद्रह की तैयार है, जिसमें हमने डेढ़ इंच ज़्यादा लिया है। हमारे आर्म होल कितने लिए थे हमने सात, और सात में कितना ज़्यादा लेना है डेढ़ इंच। हेल्दी हो तो दो इंच ज़्यादा लें, और जो खुली वाली साइड है वहाँ से कितना लेना है तीन इंच पे निशान लगाना है। खुली वाली साइड से एक निशान लगाना है एक इंच पे, ऊपर वाली साइड से भी। अभी क्या करना है, यहाँ से हम करीबन साढ़े चार या तीन तक की ऐसे गोलाई दे देंगे और इनको ऐसे मिला के ऐसे कर देंगे। तो आप इस शेप से तो बहुत अच्छे से गोलाई दे सकती हो, थोड़ी सी घर पे प्रैक्टिस किया करो, क्योंकि आपको अच्छे से बहुत सीखना है तो आपको घर पे थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी। डेढ़ इंच नीचे से मैंने ज़्यादा ले लिया है, यहाँ से फिटिंग होगी बाजू की। कटिंग कर लेते हैं इसकी। और देखिए आप पेपर पे तो प्रैक्टिस करते ही रहिए नाप लगाने की, और अब तो आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि कैसे अपनी छाती का, अब तो ये हर किसी के समझ में आ गया होगा कि कैसे करना है। तो प्लीज़ अगर जो नए जुड़ रहे हैं, जिन्होंने की है एक आध कुर्ती बनाई हो, कमेंट करके बताएं। एक इंच की गोलाई देनी है फ्रंट साइड से। और देखिए कभी भी इसको बंद करके ना दें, खोल के, और सिर्फ आगे वाले पर्दे में देनी होती है, ये पीछे वाले में नहीं देनी होती। तो यहाँ से हमने आगे वाले पर्दे में दे ली है, आप देख सकती हैं। अभी हम क्या करेंगे कि एक बाजू को और इन्हें आपको दिखाते हैं इसकी पूरी शेप हटा के। तो देखिए बहुत अच्छे से बाजू की कटिंग हो गई है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।